इस वीडियो में आज हम सेक्शन एक्सरसाइज 5.1 के हवाले से ही कुछ मज़ीद प्रोजेक्ट्स करेंगे। जैसे कि हमने इसके अंदर सीखना है कि मल्टीपल प्रेजेंटेशंस का जो कंटेंट है, जो स्लाइड्स हैं, उनको मर्ज यानी एक साथ जोड़ा कैसे जा सकता है। तो प्रोजेक्ट टू के अंदर हमने करना किस पे है? हमने Power Point 5-1C प्रेजेंटेशन पे करना है। अब इसको करने के लिए हम क्या करते हैं, अपने एक्सरसाइज फोल्डर में जाते हैं और यहाँ से हम जाएंगे ऑब्जेक्टिव 5 पे और ये हमारे पास है 5-1C प्रेजेंटेशन। इसके ऊपर मैं डबल क्लिक करता हूँ तो ये ओपन हो जाती है। अब जैसे ही ये ओपन होती है, यहाँ से हम इसकी एडिटिंग को इनेबल कर देते हैं। पहला टास्क ये है कि compare and combine the presentation with the PowerPoint 5-1D presentation from the practice file folder. अब देखें, मौजूदा हमारे पास जो प्रेजेंटेशन ओपन है उसका नाम है 5-1C। अब हमने इसका कंपैरिजन करना है 5-1D के साथ। अब अगर मैं इसको डी प्रेजेंटेशन को अगर मैं ओपन करता हूँ, ऐसे ही ओपन करता हूँ, तो ये ओपन तो हो जाएगी और ओपन होने के बाद अब हम इसको देखते हैं यहाँ पे। अब देखें, ये हमारे पास क्या है, ये 1D प्रेजेंटेशन है और ये हमारे पास क्या है, ये है 1C प्रेजेंटेशन। तो अब हमने 1D जो है ये ओल्डर वर्जन है और 1C जो है ये न्यूअर वर्जन है। अब जो न्यूअर वर्जन है इसमें काफ़ी कुछ चेंजिंग्स आई हैं, कुछ तब्दीलियाँ आई हैं। उन तब्दीलियों को हमने अंडरस्टैंड करना है। वो कैसे अंडरस्टैंड करेंगे? कंपैरिजन करके कि कहाँ कहाँ पे चेंज आया है, किस किस जगह को चेंज किया गया है। तो अगर हम साइड बाय साइड अगर कंपैरिजन करना शुरू कर दें तो हमें बिल्कुल नहीं समझ आएगी। तो यहाँ से मैं 1D को तो क्लोज कर देता हूँ, 1C को खोले रखता हूँ। यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा व्यू के ऊपर और व्यू पे क्लिक करने के बाद, बल्कि रिव्यू पे क्लिक करूँगा और फिर यहाँ पे आप आएंगे कंपेयर पे। कंपेयर के बाद फिर हम क्लिक करेंगे कंपेयर के ऊपर। कंपेयर के ऊपर क्लिक करने के बाद अब आपने उस फाइल को तलाश करना है जिससे आप इसका कंपैरिजन करने जा रहे हैं। अब आप इसका कंपैरिजन किससे करने जा रहे हैं? आप करने जा रहे हैं 1D से। इसके ऊपर मैं क्लिक करूंगा, मर्ज के ऊपर क्लिक करूंगा और अब दोनों मर्ज होके दोनों में क्या-क्या तब्दीलियां हैं वो हमें साथ-साथ रिविजन्स का यहाँ पे एक साइड व्यू हमें ओपन हो जाएगा जो कि हमें पता चल जाएगा। तो अब इसके अंदर दो चीज़ें हैं डिटेल्स के अंदर, स्लाइड चेंजेस और प्रेजेंटेशन चेंजेस। ओवरऑल प्रेजेंटेशन में एक तो थीम चेंज हुई है और इसके अलावा अगर मैं स्लाइड्स के ऊपर क्लिक करता हूँ तो ये हमारे पास स्लाइड्स हैं।
डिटेल्स में हम आते हैं तो ये कुछ चेंजिंग्स यहाँ पे हमें आई हैं। तो पहली जो हमारे पास स्लाइड है उसमें क्या चेंज आया है वो आपको यहाँ पे दिख रहा है। दूसरी स्लाइड में क्या चेंज किया गया है वो आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है। और इसमें क्या क्या इंसर्ट हुआ है, क्या क्या डिलीट हुआ है वो भी आपको साथ साथ दिखाई दे रहा है। उसके बाद चलते हैं स्लाइड थ्री पे। स्लाइड थ्री पे देखें लिखा हुआ आ रहा है no changes to the slide, इसके अंदर कोई स्लाइड नहीं किया गया। इस तरह स्लाइड फोर, फाइव के अंदर ये चेंज किया गया है, ये इंसर्ट किया गया है और इसको डिलीट किया गया है। सिक्स के अंदर कोई चेंज नहीं है। इसी तरह ये पूरा हमारे पास एक रिव्यू है। तो ये था हमारा टास्क नंबर वन। टास्क टू में हमने क्या करना है, review the mark differences, click next to move between changes and select each set of changes to display them on the slide. अब आप देखें कि हम पहली स्लाइड पे जब आते हैं तो अगला चेंज क्या आया है हमारा। पहला चेंज तो हमें यहाँ पे पता चल रहा है कि ये चेंज किया गया है कि कंपनी की जगह, कंपनी की जगह आ, हमें क्या इंसर्ट किया है वो आपको नजर आ रहा है, एनुअल मीटिंग इंसर्ट किया गया है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ से क्लिक करेंगे कंपेयर के ऊपर, नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करूंगा तो अगला क्या चेंज आया है वो आपको दिखाई देगा। इसी तरह नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करूंगा तो अगला क्या चेंज आया है वो आपको दिखाई देगा। इसी तरह नेक्स्ट, नेक्स्ट, और ये आपको सारी चेंजिंग्स यहाँ पे नजर आ रही हैं। टास्क नंबर थ्री में आपने क्या करना है, reject the changes on slide two and seven. अब हम आ जाते हैं स्लाइड टू में। स्लाइड टू में हमें ये एक चेंज आया है, अगर हमने इसको रिजेक्ट करना है, ये जो चेंज है ऑल चेंजेस टू, अगर इन इस पूरी चेंजेस को अगर हमने रिजेक्ट करना है तो हम कंपेयर में जाकर रिजेक्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये सारे चेंजिंग्स जो किए गए थे ये सारे के सारे रिजेक्ट में आ जाएंगे। Open the PowerPoint five dash one E presentation and do the following. अब हम क्या करते हैं, इसको यहाँ से क्लोज कर देते हैं। अब हमने वन डैश इसको ओपन कर लेना है। इसको ओपन करने के बाद इसकी एडिटिंग को हम इनेबल कर लेते हैं। Delete the comment attach to the title slide. अब आप देखें कि जो आपकी टाइटल स्लाइड है पहली वाली, यहाँ पर आपको साइड पे कमेंट नजर आ रहा है। इस कमेंट को हमने क्या करना है, डिलीट कर देना है। तो ये कमेंट यहाँ से डिलीट हो जाएगा। Review the remaining comments in the presentation. अब आगे के जो कमेंट्स हैं वो हमने देखने हैं। नेक्स्ट पे क्लिक करूंगा तो स्लाइड थ्री पे कमेंट किया गया है, स्लाइड फोर पे कमेंट किया गया है, सिक्स पे कमेंट किया गया है।
दोबारा से स्टार्ट लेंगे, फिर आपको ये बताना शुरू कर देगा क्या क्या कमेंट्स किए गए हैं। Using only one command delete all the remaining comments. अब आपने एक ही कमांड का इस्तेमाल करते हुए सारे कमेंट्स जितने भी इसमें किए गए हैं वो सब के सब डिलीट कर देने हैं। उसके लिए हमारे पास आसान तरीका ये है कि हम फाइल पे जाते हैं, इन्फो पे जाते हैं और अपने डॉक्यूमेंट को इंस्पेक्ट कर लेते हैं। डॉक्यूमेंट इंस्पेक्टर में हमें पता चलता है कि हम क्या-क्या इंस्पेक्ट करने जा रहे हैं। तो हम सिर्फ क्या कमेंट्स हमने इंस्पेक्ट करने हैं कि हमारे इस पूरे डॉक्यूमेंट्स में कितने कमेंट्स हैं, वो सारे तलाश करके बता देगा। तो कमेंट्स हमारे पास आ चुके हैं। अब जैसे ही रिमूव ऑल पे क्लिक करूंगा सारे कमेंट्स रिमूव हो जाएंगे। अब हमारी प्रेजेंटेशन में कोई कमेंट मौजूद नहीं है। On slide 9 attach the comment is near data available to the citation. अब हमने स्लाइड नंबर 9 में आ जाना है और हमने कमेंट ऐड करना है is new data available to the citation. New के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ मैं लिखूंगा is newer data is available, is new data is available. आगे हमने आंसर करना है question mark to the citation. तो ये था हमारा टास्क नंबर 4। टास्क 5 में हमने क्या करना है कि on slide 13 attach the comment native plant graphics would add interest to the would add interest to the content placeholder. तो इस कमेंट को बजाय टाइप करने के हम क्यों ना इस पूरे कमेंट को यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। Attach the comment native plant graphics, इसको यहाँ से मैंने कॉपी किया और स्लाइड नंबर 13 पे आए, फिर कंफर्म कर लेते हैं। जी, स्लाइड नंबर 13 में न्यू पे क्लिक करूंगा और यहाँ पे हम इसको पेस्ट कर देंगे और एंटर प्रेस करेंगे तो एक कमेंट हमने यहाँ पे ऐड कर दिया। ये था हमारे पास टास्क नंबर 5। टास्क 6 में हमने क्या करना है कि on slide 13 edit the comment to read colourful native plant. अब हमने इसमें सिर्फ कलरफुल का ऐड इंसर्ट करना है, इसमें मैं क्लिक करूंगा, यहाँ पे हमने ऐड कर दिया कलरफुल। तो ये था हमारे पास टास्क नंबर 6। तो फाइनली हमारी जो 5.1 प्रेजेंटेशन है, एक्सरसाइज है Power Point के हवाले से, उसमें जितने भी प्रोजेक्ट्स थे वो तमाम के तमाम हमने कंप्लीट कर लिए हैं। आपने क्या करना है कि इन एक्सरसाइजेस को गौर से पढ़ना है और ख़ुद से इनके ऊपर प्रैक्टिस करनी है।